हेलो डियर स्टूडेंट्स, बेटा आज हम डीओई का practice paper number two solve कर रहे हैं और जिसका Part A सिर्फ हम इस बार कवर करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन, दो परिमेय संख्याओं के बीच में कितनी संख्या हमें करेक्ट आंसर पे टिक करना है। In between two rational numbers there are infinitely many rational numbers, हमें पता ही है। So the answer is B. निम्न में से कौन सी संख्या एक्स स्क्वायर के बराबर है? Which of the following is equal to x square. तो now we have we will have to solve all these options. तो देखते हैं सबसे पहले कौन सा हमें इजीली कर सकते हैं। तो देखिए बेटा, अगर सपोज मैं नीचे से चलना शुरू करूं, क्योंकि ट्वेल्व बाय सेवन माइनस, जब डिवीजन में है तो आपका माइनस हो जाएगी power, minus five by seven आप करोगे, twelve minus five seven, seven by seven one बनेगी इसकी पावर। तो ये तो कैंसिल हो गया। इसको चेक करते हैं, गुणा करते हैं तो पावर्स ऐड हो जाती हैं। तो हमारे पास क्या बनेगा इसका, देखिए x की power two by four plus six by four, that means x की power eight by four and that means x square equal. तो यही हमारा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, y equal to three x पर कोई भी बिंदु किस प्रकार का होगा? Any point on the line y equal to three x. तो अगर a को a माना गया है, a और b में, a में आंसर है ना, तो अगर a को a माना है तो y कितना हो जाएगा, three a. So answer is A. Next देखिए, दो पॉइंट्स के coordinates two minus three and minus six five है, तो इनके भुज में डिफरेंस बताइए, एब्सिसस में डिफरेंस बताना है हमें। तो एब्सिसा क्या होता है बेटा, एक्स कोऑर्डिनेट। तो इसका टू है, इसका माइनस सिक्स है, तो इसका दोनों का हमें डिफरेंस बताना है। टू माइनस माइनस सिक्स, तो क्या बन जाएगा, two plus six, answer is eight, C. Next देखिए, यदि किसी बिंदु के दोनों निर्देशांक ऋणात्मक हैं, दोनों कोऑर्डिनेट्स कैसे हैं, नेगेटिव हैं, तो हमें क्या बताना है कि कौन से उसमें क्वाड्रेंट में लाई करेगा। तो दोनों नेगेटिव हमारे पास कहाँ पर होते हैं, देखिए answer is C, very easy. Six question, तीन समांतर रेखाएं एक दूसरे को कहाँ पर प्रतिच्छेद करती हैं? थ्री पैरेलल लाइंस इंटरसेक्ट, आपको पता है कि पैरेलल लाइंस तो कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करती, तो answer is D, correct answer is D, correct पे हमें टिक करना है। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सी संख्या एक अपरिमेय है? तो जो अपरिमेय है वो कभी खत्म नहीं होगी, है ना, और नंबर रिपीट नहीं होंगे, तो करेक्ट ऑप्शन हमें यहाँ सी दिख रहा है। दो कोण जिनका योग एक सौ अस्सी डिग्री है वो क्या कहलाते हैं? एक सौ अस्सी डिग्री अगर सम हो तो सप्लीमेंट्री कहलाते हैं या संपूरक कोण।
नेक्स्ट, x और y में कितने रैखिक समीकरण से संतुष्ट हो सकते हैं? तो इसमें क्या x और मतलब वन और टू कितने इक्वेशंस के सॉल्यूशन हो सकते हैं? तो बेटा हम इनफाइनाइट इक्वेशंस बना सकते हैं जिनमें आंसर वन और टू उनका हो। तो आंसर is C. Next देखिए, यदि A B is equal to Q R, B C equal to P R, C A is equal to P Q, तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट आपकी ठीक है हमें बताना है। तो वेरी इजी है बेटा, आपको चेक कर लेना है। ए के साथ हमारा ए बी के साथ जा रहा है, अगर मैं ए बी सी एक ट्रायंगल रखूं तो ए बी के साथ मुझे लिखना है क्यू आर और बी सी के साथ आपका पी आर आना चाहिए, यानी कि आर पी भी लिख सकती हूँ। हमारे हिसाब से ये होना चाहिए। अब आप चेक कर लीजिए ये ऑप्शन इसने कहाँ दे रखा है। तो देखिए चेंज भी कर सकता है, ए बी सी को हम बी ए सी भी लिख सकते हैं, सी बी ए बी कुछ भी लिख सकते हैं। तो हमें देखना है कि ये तीनों पैटर्न कहाँ सेम कहाँ बन रहे हैं। तो आंसर यहाँ पर सी बन रहा है, हमें दिख रहा है ना। नेक्स्ट देखिए, एक त्रिभुज जिसकी भुजाओं की लंबाई बीस, पंद्रह और नौ है, उसका सेमी पेरीमीटर बताना है, अर्ध परिमाप, यानी कि एस निकालना है आपको। तो it is twenty plus fifteen plus nine upon two, कितना आ जाएगा forty four by two, answer is twenty two, C. Next, एक समद्विबाहु यानी कि आइसोसेलेस ट्रायंगल में जिसमें कि इक्वल साइड्स की लेंथ कितनी देगी है तेरह सेंटीमीटर, यानी कि तेरह तेरह की दो साइड्स हैं आपके पास और तीसरी साइड चौबीस सेंटीमीटर है, उसका एरिया हमें फाइंड आउट करना है। तो we will apply the Heron's formula. A B C हमने इसको मान लिया तेरह तेरह चौबीस, सेमी पेरीमीटर निकालते हैं पहले, पच्चीस आ गया। फिर area S, S minus A, S minus B, S minus C, under the root आपको पता ही है फॉर्मूला। बहुत केयरफुली वैल्यूज रखी और सॉल्व करके आंसर आ गया sixty square centimetre, C. Next देखिए, ट्रायंगल ए बी सी में एक हमने ट्रायंगल बनाया जिसमें A B is equal to A C है। तो आपको पता ही है कि अगर ए बी के सामने वाला एंगल भी इस एंगल के इक्वल होगा, दोनों अपोजिट एंगल्स भी इक्वल होते हैं, है ना। इसके सामने का ये वाला इसके सामने के ये वाले के इक्वल होगा। तो अगर ये फिफ्टी दिया गया है तो ये भी कितना हो गया बेटा फिफ्टी। दो संपूरक कोणों का अंतर चालीस डिग्री है, यानी कि अगर उनको जोड़ा जाए तो तो आपको वन एटी मिलेगा, संपूरक है ना, सप्लीमेंट्री है तो उनको जोड़ा जाए तो वन एटी मिलेगा, लेकिन अगर उनको घटा दिया जाए तो चालीस डिग्री है। तो देखिए हमने एक एंगल x मान लिया तो दूसरा x घटा चालीस हो गया, है ना। दोनों में अंतर कितना है चालीस डिग्री का। तो अब इन दोनों को अगर हम जोड़ेंगे तो हमारे को वन एटी मिलना चाहिए। तो आपको एंगल कितने मिल गए एक सौ दस और सत्तर डिग्री का। आंसर आ गया आपका बी।
नेक्स्ट देखिए, बारंबारता बंटन में पांच सतत मतलब कंटिन्यूस क्लासेस में क्लास साइज कितना है फाइव, और सबसे छोटे वर्ग की पहले वर्ग की निम्न लोअर लिमिट क्या है टेन, और हमें सबसे लास्ट के हाईएस्ट क्लास की अपर लिमिट बतानी है। तो देखिए बेटा कैसे करेंगे। इसने बोला है क्लास साइज पाँच है, क्लास साइज अब पाँच है और आपका ग्रुप कहाँ से शुरू हो रहा है टेन से। तो पहला ग्रुप आपका बना दस से पंद्रह, पंद्रह से बीस, और कितने क्लासेस हैं पाँच, तो हम लिख लेंगे फटाफट बीस से पच्चीस, पच्चीस से तीस and thirty to thirty five. अब इसने सबसे हाईएस्ट क्लास की लोअर लिमिट पूछा है ना हमसे, तो आंसर हमारा बन गया थर्टी सी। नेक्स्ट देखिए, एक त्रिभुजाकार खेत की लंबाई इक्यावन, सैंतीस एंड बीस है और इस खेत को समतल कराने का खर्च बताइए तीन रुपये प्रति मीटर स्क्वायर की तरह। तो कॉस्ट ऑफ लेवलिंग हमें बतानी है, लेकिन कॉस्ट ऑफ लेवलिंग आप कैसे बताओगे जब ये सारा एरिया फाइंड आउट कर लोगे। तो एरिया निकालने के लिए अगेन हीरोन्स फॉर्मूला अप्लाई करेंगे आप। सेमी पेरीमीटर निकाला, फॉर्मूला लगाया, केयरफुली उसको सॉल्व किया, आंसर आ गया एरिया का थ्री जीरो सिक्स। अब कॉस्ट कितना दे रहा है वो थ्री रुपीज पर मीटर, तो थ्री जी थ्री रुपीज से मल्टीप्लाई करके नौ सौ अठारह रुपये आंसर आ गया। नेक्स्ट देखिए, एक रैखिक युग्म का एक कोण न्यून कोण हो तो दूसरा बताइए। रैखिक युग्म क्या ऐसा होता है बेटा, ऐसे होता है ना। तो आप देखिए एक अगर ऐसी ये न्यून कोण एक्यूट एंगल हमने बनाया है तो दूसरा कैसा लग रहा है मुझे, अधिक कोण लग रहा है ना, ऑब्ट्यूस एंगल। तो आंसर क्या बना आपका सी। नेक्स्ट देखिए, पी क्यू आर में R is equal to P, एक हमने ट्रायंगल बना लिया जिसमें दो एंगल उसने दिए हैं आर इक्वल टू पी। अब अगर एंगल इक्वल होते हैं तो इनके अपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं, इसका मतलब ये दोनों साइड्स आपस में इक्वल हैं। अब ये चार दे रखी है आपको, तो ये भी कितनी हो गई four C M, A answer. यदि एक त्रिभुज की भुजाओं को दुगना कर दिया जाए तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा। तो क्षेत्रफल क्या होता है बेटा, अगर उसको दुगना, हर साइड दुगनी हो रही है तो क्षेत्रफल में वर्ग होता है आपका, है ना, तो चार गुना हो गया, दो का वर्ग जब आप करोगे इसका मतलब क्षेत्रफल उसका चार गुना हो जाएगा। निम्न आंकड़ों के लिए एक वर्ग अंतराल दो सौ पचास से दो सौ सत्तर लिया गया है, जिसमें आपको पता ही है कि दो सौ सत्तर नहीं इंक्लूड होगा, अपर लिमिट इंक्लूड नहीं होती। तो हमें बताना है कि तीन सौ सत्तर से तीन सौ नब्बे की फ्रीक्वेंसी क्या होगी। ऐसा क्वेश्चन हम पहले पार्ट में भी कर चुके हैं, तो आपको वन बाय वन इसको चेक करना है। यहाँ पे तीन सौ सेवेंटी से तीन सौ नाइन्टी आपने लिख लिया, आप यहाँ पे टैली मार्क्स बनाएंगे इनके, एक एक डेटा को चेक करते जाएंगे और मार्क करते जाएंगे। देखिए इसका कितना बनेगा, थ्री सेवेंटी से थ्री नाइन्टी, थ्री सेवेंटी से बड़ा देखते हैं कोई है तो, कोई भी डेटा नहीं है बेटा यहाँ पे, तो आंसर हमारा यहाँ पे जीरो रह गया और फ्रीक्वेंसी क्या बनी, जीरो, आंसर is a. तो बेटा ये हमने आज पार्ट वन कर लिया है, Part A किया है सॉल्व। आप इसे समझिए, प्रैक्टिस कीजिए। Stay blessed.